तो नमस्कार बाइक की दीवानों, आज मैं आपके लेके आया एक स्पेशल गाड़ी। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं the adventure king Royal Enfield Himalayan.
Royal Enfield is not just an emotion, it's a feeling.
Royal Enfield Himalayan अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ था और काफ़ी लोगों को ये बहुत ज़्यादा पसंद है और मैं काफ़ी एक्साइटेड था इस बाइक का रिव्यू के लिए। तो जानते हैं ये गाड़ी में ऐसा क्या खासियत है कि लोग इसको पहाड़ियों का बादशाह बोलते हैं, तो जानेंगे आज के वीडियो में। सबसे पहले बात करते हैं इसके पावर के बारे में। तो इसमें पावर काफ़ी अच्छी मिलती है, 40 न्यूटन मीटर की आपको पावर मिलती है एंड 40 पीएस का आपको पावर यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। तो performance वाइज काफ़ी बेस्ट आते हैं और इसमें अभी सिक्स स्पीड गियर बॉक्स आपको देखने मिलता है, तो आप काफ़ी स्मूथ गियर शिफ्टिंग यहाँ पे देखने के लिए मिलती है और काफ़ी ईजी टू राइड आप कर सकते हो। इवन हाईवे पे आप 120 से लेके 130 किलोमीटर की स्पीड पे इजीली रन कर सकते हो, इसमें कोई हीटिंग का इशू नहीं आता और आप आराम से इसको राइड कर सकते हो। रॉयल एनफील्ड Himalayan 452 की अगर हैंडलिंग की अगर बात करूँ, है आपको मिलता है यूएसडी सस्पेंशन, तो कंट्रोल और भी अच्छा हो गया। इवन इसमें same as it is monoshock था, लेकिन इसका एंगल थोड़ा चेंज हो गया, तो comfort में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस आपको मिलेगा और कंफर्टेबल आपको राइड कर सकते हो। फ्रंट में as it is 21 inches का टायर आपको देखने को मिलता था, बट रियर में अभी आपको एज it is 17 inch का टायर मिलता है, बट इसका साइज़ थोड़ा ज़्यादा मिल रहा है आपको, तो आप इजीली राइड कर सकते हो, आप कंट्रोल में गाड़ी चला सकते हो। तो ये आपको काफ़ी एडवांटेज यहाँ पे मिलने वाला है रॉयल एनफील्ड 452 में। लॉन्ग राइड पे चलोगे ईजी टू मैनेबल रहेगा because of 21 inch का front wheel and rear 17 inch का टायर आपको देखने को मिलता है, तो आप इजी टू राइड कर सकते हो। इवन इसकी अगर सीट की बात करूँ तो सीट इसमें मिलता है एट लेके एट फोर्टी फाइव एम की सीट हाइट आपको देखने मिलता है, बट एज अगर आप इसको इसके ऊपर बैठोगे तो आपको ज़्यादा ज़रा भी दिक्कत नहीं आएगी। जैसे आप एक्सपल्स में देख पाते हो कि हाइट ज़्यादा होने की वजह से आपको मनोबल करने में दिक्कत आती है, वैसी चीज़ आपको रॉयल एनफील्ड Himalayan 452 में बिल्कुल नहीं आएगी। थर्ड पॉइंट जो सबसे आ, सभी लोग फोकस करते हैं कोई भी नई बाइक लेने के टाइम पे कि इसका आराम कैसा है और सिटिंग पोस्चर कैसा है। तो इसका सिटिंग पोस्चर काफ़ी एडवांस आपको देखने को मिलता है, काफ़ी सूटेबल है, आप लॉन्ग राइड इजीली कर सकते हो एंड अर्गोनॉमिक इसका काफ़ी बेटर है कि आप लॉन्ग टूर पे कर सकते हो। 411 की अगर सिटिंग पोस्चर में देखूँ तो एज ए राइडर के लिए वो थोड़ा स्पोर्टी टूरर टाइप का था, एज पिलियन के लिए कंफर्टेबल था, बट यहाँ पे सेम आपको पिलियन के लिए भी मिलेगा एंड सेम राइडर के लिए मिलेगा, तो comfort काफ़ी अच्छा आपको देखने के लिए मिलता है। वाइड हैंडल बार है, सीटिंग पोस्चर काफ़ी अच्छा आपको मिलता है, सीट कुशनिंग भी काफ़ी बढ़िया है, तो आपको ज़रा भी दिक्कत नहीं होगी यहाँ पे राइड करने के लिए। तो comfort वाइज ये फाइव आउट ऑफ फाइव में दूंगा इस पर।
तो अभी इसमें एडिशनल क्या आपको मिलता है, इसमें फीचर्स क्या मिलते हैं, टेक्नोलॉजी क्या क्या चेंजेस है। तो ये ऐसा नहीं है कि 411 को थोड़ा अपग्रेड किया है, ये पूरा चैसी आपका डिफरेंट मिलता है, व्हील्स के साइजेस आपको डिफरेंट मिलते हैं। इवन इसका जो फ्रंट लाइट्स आप देख रहे हो, हेडलाइट, ये भी आप चेंजेस आ चुकी है। तो इसमें पुराने वाले में आपको हेलोजन लाइट आता था, इसमें आपको फुल्ली सेटअप एलईडी लाइट मिलेगा। इवन टर्न इंडिकेशन लाइट्स भी आपको एलईडी मिलेंगे। एंड सबसे बड़ा एडवांटेज ये वाले मॉडल में आता है कि ये आपको मिलता है रॉयल एनफील्ड की फर्स्ट बाइक जिसमें आपको मिलता है लिक्विड कूल इंजन। तो यहाँ पे आपका ओवर हीटिंग का कोई भी इशू नहीं आएगा, आपको इजीली राइड कर पाते हो। एंड सबसे बड़ा एडवांटेज इसमें आपको ये मिलता है कि इसका जो एग्जॉस्ट आप देख पा रहे हो, यह अभी थोड़ा कॉम्पैक्ट कर दिया और स्लिम कर दिया। तो अगर आप इन फ्यूचर में सैडल वगैरह ऐड करना चाहते हो तो आप इस पे ऊपर कर सकते हो, तो एग्जॉस्ट की वजह से आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। तो काफ़ी सारी चीज़ों के ऊपर ध्यान रख के ये गाड़ी को बनाया। अगर टेक्नोलॉजी की बात करूँ तो इसमें आपको ये सबसे नया वाला डिजिटल पॉड आपको देखने को मिलता है, जिसमें एडवांटेज आपको ये मिलता है कि इसमें टर्न बाय टर्न नेविगेशन मिलेगा। ऐसा नहीं कि सिर्फ टर्न दिखा रहा है आपको, जैसे एज इट इज़ जैसे आप गूगल मैप पे चेक करो सेम आपको स्क्रीन यहाँ पे शो करेगी। इवन इसमें आपको राइट बाय वायर मिलता है, जिसमें आपको चार मोड्स मिलते हैं। जैसे एक आता है इको, इको में A B S on, A B S off, and second आपको मिलता है performance, performance में भी A B S on and off. ऐसे आपको टोटल चार मोड्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। तो performance वाइज ये अभी बहुत ज़्यादा बेटर हो चुके हैं। बात करते हैं Himalayan 452 के फीचर्स के बारे में, तो इसमें आपको मिलता है स्विचेबल ABS, तो आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से ABS आप ऑन एंड ऑफ कर सकते हो, तो यहाँ पे एक एडवांटेज मिल गया। देन इसमें सबसे बड़ा एडवांटेज मिलता है कि आपको नेविगेशंस मिलता है ऑन स्क्रीन के ऊपर, तो यहाँ पे आपको कोई भी रास्ता भूलने की कोई दिक्कत नहीं, मोबाइल्स की दिक्कत नहीं, आप डायरेक्ट डैशबोर्ड से easy to turn by turn navigation कर सकते हो। थर्ड, इसमें सबसे बेस्ट फीचर आपको यहाँ पे मिलता है कि यहीं पे आपको यहाँ पे चार्जिंग पॉइंट देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ से आप आपके को जो कोई भी गैजेट है, जैसे गोप्रो हो गया या फिर या फिर आपके फ़ोन हो गया, यहीं से आप चार्ज कर सकते हो। तो ये काफ़ी यूज़फुल फीचर्स मुझे लगा। तो हालांकि इसकी प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं तो रॉयल एनफील्ड Himalayan 452 आते हैं कुछ 2.69 लाख से स्टार्टिंग होता है। ये प्राइस पॉइंट पे आप देख सकते हो KTM Adventure 390 और भी दो तीन न्यू मॉडल्स आने वाले जिसका मैं अपडेट आपको जल्दी बताऊंगा। तो अगर आप ऐसी बाइक देख रहे हो कि जो आपको पहाड़ों के रास्ते पे लेके जाएगा बिना कोई दिक्कत के, बेस्ट परफॉर्मेंस के साथ, बेस्ट ऑफ रोडिंग performance के साथ, बेस्ट हाईवे performance के साथ, बेस्ट टूरिंग performance के साथ, तो रॉयल एनफील्ड Himalayan 452 आपके लिए बेस्ट चॉइस रहेगी। अगर आपको ये बाइक पसंद आई तो इसका टेस्ट राइड लीजिए। अगर आपने टेस्ट राइड लिया है तो आपके एक्सपीरियंस हमको बता दीजिए कमेंट्स में। तो ये था रॉयल एनफील्ड Himalayan 452 का रिव्यू। तो नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे इसके ओनर का एक्सपीरियंस क्या है, जिनके पास ऑलरेडी 411 था, तो इससे हमको डिफरेंट भी मालूम पड़ेगा कि 411 एंड 452 में क्या एडवांटेज आपको देखने के लिए मिलता है। तो यही था आज का वीडियो, मिलते हैं अगले वीडियो में।